हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। आज हम इस वीडियो में देखेंगे अपने जो मैथमेटिक्स के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो हम यहाँ पे मार्क करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले आपको कंप्लीट मैथमेटिक्स अपना सिंप्लीफाई करना है, कंप्लीट सोल्व करके देखना है, बहुत अच्छे से कर लेना है। उसके बाद क्विक रिवीजन के लिए मैं आपको कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे बताने वाला हूँ, उन पे आप थोड़ा सा ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ये श्योरिटी 100% तो नहीं दूंगा कि एग्ज़ाम जो है आपका 100% इनमें से आएगा, ठीक है। मोस्टली क्वेश्चंस यहाँ से कवर हो जाएंगे जो मैं आपको मार्क कराने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। और मैं यहाँ पे आपको सभी एक्सरसाइजेज में से क्वेश्चंस मार्क कराऊंगा। आप अपना देख सकते हैं कि आपके सिलेबस में से कौन से चैप्टर कौन सी एक्सरसाइज डिलीट हुई है, वो आप छोड़ सकते हो। सबसे पहले करेंगे हम अपना चैप्टर नंबर फर्स्ट देखेंगे। चैप्टर नंबर फर्स्ट जो है हमारा है रियल नंबर। रियल नंबर में सबसे पहले हम मूव ऑन करते हैं अपनी एक्सरसाइज 1.1 पे। यहाँ पे हमारे पास जो है क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है, ये आपका एग्जाम्स के अंदर कई बार आता है, देखा है मैंने भी। क्वेश्चन नंबर 4 है जो, ये भी इम्पोर्टेंट है यहाँ पे। नेक्स्ट देखते हैं अपना, नेक्स्ट जो है हमारा ये एग्जाम्पल नंबर 5 है। ऐसा ही सिमिलर आगे एक क्वेश्चन भी होगा, वो भी हम यहाँ पे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 भी है जो है आपके एग्जाम्स में आ जाता है। यहाँ पे चलते हैं एक्सरसाइज 1.2। 1.2 में क्वेश्चन नंबर 3 है, क्वेश्चन नंबर 4, 5 और 7। यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर 5 है वो पिछला जो एग्जाम्पल था सिमिलर है बिल्कुल एज इट इज। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3, 4, 5 और 7 जो है एक्सरसाइज 1.2 से थोड़े से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपना, यहाँ पे देखते हैं prove that root three is irrational number. Most important question है, इसको 5 स्टार मार्क कीजिए, बहुत बार आपके एग्जाम्स में आता है। रूट थ्री भी आ सकता है, रूट टू भी आ सकता है, रूट फाइव भी, रूट सेवन भी, कोई भी आ सकता है, सभी का करने का मेथड एक ही है। तो ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं अपनी एक्सरसाइज 1.3 की। एक्सरसाइज 1.3 के अंदर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और question number third most important question है। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो फर्स्ट है वो एग्जाम्पल की तरह ही है, इसमें रूट फाइव इरेशनल पूछा है, वहां पे रूट थ्री था, तो रूट सेवन और रूट टू का भी आप सोल्व करके देखेंगे एक बार। नेक्स्ट देखते हैं अपनी एक्सरसाइज आती है हमारी 1.4। एक्सरसाइज 1.4 के अंदर जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है इसमें से कुछ पार्ट्स कभी-कभी पूछ लेता है, जैसे हमारा एट्थ पार्ट हो गया, फिर सिक्स्थ पार्ट हो गया हमारा, ये जो क्वेश्चंस हैं ये पूछ लिए जाते हैं कई बार। तो थोड़ी सी क्विक रिवीजन ले लें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में से भी कि क्या सोल्व कर, कैसे सोल्व करना है हमने। उसके बाद देखते हैं अपनी यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है एग्जाम में। Question number 2 most important नहीं है, उसको छोड़ सकते हैं आप। तो क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर से भी आप चेक कर लें कि किस तरीके से इसको सोल्व करना है। नेक्स्ट देखते हैं हम ना चैप्टर नंबर सेकंड।
चैप्टर नंबर सेकंड हमारे पास क्या है, पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल से भी आपके क्वेश्चंस आते हैं, तो देखते हैं कौन से क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से। सबसे पहले देखेंगे हम एक्सरसाइज अपनी 2.1। 2.1 में कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट जैसे ये हमारा क्वेश्चन नंबर इसका फिफ्थ पार्ट है, सिक्स्थ पार्ट है, इनमें से अगर आपके पास आता है तो इनमें से आने के चांसेस है। इन दोनों पार्ट्स में से आ सकता है कि कितने टाइम्स हमारा ग्राफ जीरो बनता है, वही होंगे हमारे roots of this graph. Next देखते हैं अपनी एक्सरसाइज, चलते हैं 2.1 पे। 2.1 एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इनमें से कोई भी पार्ट आपको दे देता है, मोस्टली आपके एग्जाम्स में आते हैं। जैसे हमारा ये थर्ड पार्ट है, ये फिफ्थ पार्ट है, इनमें से पूछ लिया जाता है। वैसे तो दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट आप सोल्व करके देखेंगे। वैसे यहाँ पे जैसे फिफ्थ पार्ट हो गया हमारे पास, इसमें से सेकंड फिफ्थ पार्ट हो गया, ये जो क्वेश्चन है थोड़े से मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपनी, यहाँ पे चलते हैं तो एग्जाम्पल नंबर जो 9 है हमारा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, कई बार एग्जाम्स में आता है। रूट्स गिवन होंगे और इसके अदर टू रूट्स हमने फाइंड आउट करने होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद एक्सरसाइज जो 2.3 है, यहाँ से हमारे क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, मैं सभी एक्सरसाइजेज में से मार्क करवा रहा हूँ क्वेश्चंस, जिसकी जो एक्सरसाइज डिडक्ट हो चुकी है, कट चुकी है सिलेबस के अकॉर्डिंग, वो उनको छोड़ सकता है, क्योंकि अलग-अलग बोर्ड की अलग-अलग एक्सरसाइजेज से सिलेबस कटा हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हमारा ऑप्शनल एक्सरसाइज। मैं आपको सुजेस्ट करूंगा कि सभी चैप्टर्स की ऑप्शनल एक्सरसाइजेज कीजिए आप, क्योंकि हमारे जो क्लासरूम्स होते हैं, क्लासेज होती है, स्कूल्स होते हैं, वहाँ पे ऑप्शनल एक्सरसाइज बहुत ही कम कराई जाती है। बट मैंने देखा है कि एग्जाम्पल्स और optional exercise mostly question cover करती है आपके एग्जाम्स के अंदर। तो ऑप्शनल एक्सरसाइज और एग्जाम्पल को कभी भी मत छोड़िए, क्योंकि आप भी देखते हैं कि बच्चे इनको बिल्कुल भी नहीं करते हैं, एग्जाम्पल्स को भी छोड़ देते हैं और ऑप्शनल एक्सरसाइज को भी, तो इनको भी करिए आप। तो यहाँ पे हमारे ऑप्शनल एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 3 और 5 क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं हमारा जो है चैप्टर नंबर सेकंड कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा third chapter, pair of linear equation in two variable. ये थोड़ा सा लंबा चैप्टर है, यहाँ से आपके मोस्टली क्वेश्चंस आते हैं, तो इसमें देखते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से बनते हैं। सबसे पहले देखेंगे हम एक्सरसाइज जो है हमारी 3.1। वैसे तो कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप एक बार क्वेश्चन नंबर सेकंड को आप देख सकते हैं सोल्व करके। नेक्स्ट देखते हैं अपना 3.1 से आगे चलते हैं। 3.1 से जैसे ही आगे चलते हैं हमारे पास ये एक टेबल आती है 3.4, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये टेबल, तो आपको मतलब बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए।
कि कहाँ पे हमारी इंटरसेक्टिंग लाइन होती है, कहाँ पे कोइंसिडेंट, कहाँ पे पैरेलल लाइंस होती हैं, one solution, infinite many solution, no solution कहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं हमारे टू इक्वेशंस के। तो ये तो वीआईपी है हमारी टेबल की, ये तो आपको आनी ही आनी चाहिए। इसके बेसिस पे आपके क्वेश्चन 110% आते हैं। नेक्स्ट देखते हैं अपनी एक्सरसाइज 3.2। अब 3.2 के अंदर जो हमारा क्वेश्चन 2 और 3 है वो टेबल बेस ही है, जिसको टेबल पता है वो यहाँ से इजीली कर सकता है, तो यहाँ पे मैं मार्क नहीं कर रहा हूँ। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 4 भी नहीं है, यहाँ पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 जो है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 को आप अच्छे से करिए। नेक्स्ट देखते हैं हमारी एक्सरसाइज आ जाती है 3.3। एक्सरसाइज 3.3 के अंदर जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है ये इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से सेकंड पार्ट है, फिफ्थ पार्ट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इनको अच्छे से कीजिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर जो है, 3 के अंदर हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ, ये दोनों पार्ट हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं इसके। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपनी एक्सरसाइज 3.4 पे। 3.4 के अंदर हमारा जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, फर्स्ट के अंदर जो हमारा ये फोर्थ पार्ट है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर सेकंड, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, question number first, second, third और फिफ्थ, ये चारों क्वेश्चंस यहाँ पे क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं अपना, वैसे तो यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड के क्वेश्चन है, एलिमिनेशन मेथड तो है मोस्टली बोर्ड से कटा हुआ है, तो यहाँ पे अगर एलिमिनेशन मेथड आपके सिलेबस में नहीं है तो इन क्वेश्चंस के भी आने के चांसेस कम है, ठीक है। तो यहाँ पे वैसे अगर मान लिया ये क्वेश्चंस आते हैं तो डिफरेंट मेथड से आ सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है कि आपका एलिमिनेशन मेथड से ही आए, तो एक बार सोल्व जरूर करके देख लीजिएगा आप। नेक्स्ट चलते हैं अपनी एक्सरसाइज, नेक्स्ट एक्सरसाइज देखते हैं। एक्सरसाइज है 3.5। 3.5 के अंदर हमारा जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर हमारा थर्ड पार्ट, फोर्थ पार्ट और फिफ्थ पार्ट, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं हमारे, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं, यहाँ पे हमारे पास जैसे ही हम मूव ऑन करते हैं पेज नंबर 65 पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसको बोलूँगा कि बहुत बार मैंने देखा है, लास्ट ईयर भी आपके एग्जाम्स में आया हुआ था ये, एच बी एस सी में भी, cbse में भी। तो ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम का, इसको बहुत अच्छे से कीजिए आप। नेक्स्ट देखते हैं अपना, हमारी एक्सरसाइज जो है 3.6 है। 3.6 में जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से हमारा fifth part, fourth part important question है। सेकंड क्वेश्चन में हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड, सेकंड का सेकंड, ये भी हमारा क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, तो आप इनको अच्छे से कर लीजिए। नेक्स्ट हमारी आती है ऑप्शनल एक्सरसाइज। ऑप्शनल एक्सरसाइज से मैं आपको सुजेस्ट करूंगा क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 7, ये दोनों क्वेश्चंस आप अच्छे से करिए। तो यहाँ पे हमारा थर्ड चैप्टर हो जाता है कंप्लीट। नेक्स्ट देखते हैं हमारा चैप्टर नंबर 4 है Quadratic Equation. तो Quadratic Equation में देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनते हैं।
Quadratic equation के अंदर देखते हैं हम, सबसे पहले मूव ऑन करते हैं एक्सरसाइज 4.1 पे। एक्सरसाइज 4.1 में हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो फर्स्ट पार्ट है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं इससे आगे हमारा जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है इसमें और क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ये भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे आगे चलते हैं, देखते हैं एक्सरसाइज 4.2 के अंदर जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का थर्ड पार्ट है इंपॉर्टेंट है, और हमारा फिफ्थ क्वेश्चन भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं अपना, नेक्स्ट आती है हमारे पास एक्सरसाइज जो है 4.3। 4.3 का क्वेश्चन नंबर फोर फर्स्ट जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे हमने क्या करना होता है, इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से रूट फाइंड आउट करने होते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, तो इसका थर्ड पार्ट भी सेकंड पार्ट भी ये आप ट्राई करके देखिए, इनसे ही आपका क्वेश्चन बन जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं 4.3 में क्वेश्चन नंबर 9 है, क्वेश्चन नंबर 10 है, क्वेश्चन नंबर 11 है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तीनों के तीनों। जैसे ही हम आगे मूव ऑन करते हैं तो हमारे पास ये कंडीशंस गिवन है, टू डिस्टिंक्ट रियल रूट की, टू इक्वल रियल रूट्स की और नो रियल रूट्स की। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनके बेसिस पे भी आपका एग्जाम के एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता ही आता है, हर बार आता है। तो यहाँ पे एक्सरसाइज 4.14 में देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो नेचर ऑफ रूट्स पे डिपेंडेंट है, तो ये क्वेश्चन आप अच्छे से कर लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर जो सेकंड है ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है ये भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे क्वेश्चन चैप्टर नंबर 4 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे खत्म हो जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे हम एपी की अर्थमेटिक प्रोग्रेशन चैप्टर नंबर 5 की। इस वीडियो में अप टू फाइव फिफ्थ चैप्टर ही हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, अदर वीडियोज में नेक्स्ट 5 की और फिर नेक्स्ट 5 की। ठीक है, अब देखते हैं चैप्टर नंबर 5 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। एपी के अंदर देखेंगे सबसे पहले हम एक्सरसाइज मूव ऑन करते हैं अपनी 5.1। 5.1 के अंदर जो हमारा क्वेश्चन नंबर 4 है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें से कोई भी पार्ट आ जाता है। यहाँ पे हमने क्या करना होता है, कॉमन डिफरेंस फाइंड आउट करना होता है, 3 मोर टर्म्स फाइंड आउट करनी होती हैं। तो यहाँ पे हमें बेसिक ऑफ एपी का क्वेश्चन बनता है, तो ये क्वेश्चन एक नंबर या दो नंबर में आपका पूछ लिया जाता है, 1-2 मार्क्स में आपका आता है क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं हमारी एक्सरसाइज 5.2 और 5.3 थोड़ी सी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। तो एक्सरसाइज 5.2 से थोड़े से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं हमारा, जैसे क्वेश्चन नंबर 4 है, क्वेश्चन नंबर 8 है, क्वेश्चन नंबर 9, 10, 11, 13, 15, 16 और लास्ट में हमारा क्वेश्चन नंबर 20। ये हमारे क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इनको अच्छे से कर लेंगे तो आपकी मोस्टली एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी, कोई भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट आपका नहीं बचेगा। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपनी एक्सरसाइज 5.3 पे। 5.3 में से मोस्टली क्वेश्चंस आपके जो हैं 15 क्वेश्चंस के बाद जो कटे हुए हैं हमारी जनरल लाइफ से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, तो यहाँ पे हमारे कुछ जो क्वेश्चन बचते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 है हमारा और क्वेश्चन नंबर 6 है, क्वेश्चन नंबर 10 बनता है हमारा इंपॉर्टेंट, क्वेश्चन नंबर 11, 14 और एक 16 कर भी सकते हैं, नहीं भी नहीं तो 15 से लेके लास्ट तक जो क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज के ये कटे हुए हैं आपके, ठीक है। आपकी जनरल लाइफ के क्वेश्चन है ये, ये हमारे इसमें सिलेबस में से डिडक्ट हो चुके हैं। तो यहाँ तक आपके एक्सरसाइज जो है 5.3 हो गई है कंप्लीट। 5.4 से क्वेश्चन नंबर 4 कर लीजिए आप, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ तक आपकी जो क्वेश्चन बनते हैं फिफ्थ चैप्टर तक मैंने आपको बता दिए हैं। क्वेश्चंस आप सभी करिए, बट इन क्वेश्चंस पे थोड़ा ज़्यादा फोकस कीजिए तो आपके क्वेश्चंस अच्छे से बन जाएंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अपने क्लासमेट्स को ज़रूर शेयर कीजिए बेटा। कोई डाउट अगर आप फील करते हैं, कहीं पे कोई प्रॉब्लम आपको लगती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। कमेंट करके बताइए आपको कैसा चैनल लगता है। Thank you students for your love and support. Thanks.